Hi guys, welcome to question bank craft. आज मैं आपको लड्डू गोपाल जी के लिए दो बहुत ही सुंदर से सतरंगी मुकुट बनाना सिखाऊंगी। बहुत ही हैवी और ब्यूटीफुल मुकुट हम अपने kanhaji के लिए तैयार करेंगे। ये जो मुकुट है ना, इनका नाम मैंने रखा है सतरंगी बिकॉज इसमें हम सेवन डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के फैब्रिक का यूज करने वाले हैं। और जितने भी फैब्रिक यूज करेंगे ना, कोई बहुत ज़्यादा बड़े पीसेस यहाँ पे आपको फैब्रिक के नहीं चाहिएंगे, छोटे छोटे पीसेस में भी मुकुट बड़े बढ़िया तरीके से तैयार हो जाएगा। चलिए फिर जल्दी से इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे एज यूजुअल मुकुट के बेस के लिए मैंने बुकरम की पट्टी कट की है। बुकरम की पट्टी कैसे कट करनी है आपको, इंच टेप से लड्डू गोपाल जी का हेड मेजर कर लीजिए और जितना भी लेंथ आ रहा है ना उसमें वन इंच आपको एक्स्ट्रा रखना है, क्योंकि जब हम मुकुट को इस तरीके से फोल्ड करते हैं ना तो उसमें एक इंच जो एक्स्ट्रा होता है वो ऐसी फोल्डिंग में चले जाता है, तो आपको वन इंच यहाँ पे एक्स्ट्रा लेना है। अब ये मैंने लिया है व्हाइट कलर का साटन फैब्रिक, जिससे मैं इसको अच्छे से कवर कर दूंगी किनारों से, इसलिए मैंने फैब्रिक यहाँ पे बड़ा लिया है ताकि मैं इसे किनारों से अच्छे से कवर कर सकूं। ये देखिए गाइस, कुछ इस तरीके से लेते हुए हम इसको कवर करेंगे। और अब ये वाला जो इसका किनारे वाला हिस्सा है ना, इसको भी इस तरीके से लेते हुए कवर करना है। यहाँ पे पेस्टिंग के लिए आप फैब्रिक ग्लू, फेविकॉल कुछ भी यूज कर सकते हैं। ये देखिए, ये हमारा बेस तैयार हो गया। अब मैं यहाँ पे ग्लू लगाऊंगी और उसके बाद इसको इस तरीके से स्टिक कर देंगे। ये देखिए, ये अच्छे से मैंने स्टिक कर दिया है। बेस हमारे मुकुट का अच्छा सा बन के तैयार है। ये छः से सात नंबर तक के kanhaji ka mukut मैंने बनाया है। और अब ये देखिए गाइस, जैसे मैंने आपको बताया था कि सतरंगी मुकुट बना रहे हैं तो सेवन डिफरेंट डिफरेंट कलर के मैंने कॉटन फैब्रिक लिए हैं और आप देख सकते हैं कि ये कोई बहुत ज़्यादा बड़े कॉटन फैब्रिक हमने नहीं लिए हैं। अब इन्हें आपस में जोड़ने का तरीका कैसे है, आप एक के ऊपर एक इस तरीके से इनको रखिए, यहाँ पे आपको स्टिच लगाना है और उसके बाद इसको हम टर्न कर देंगे ना तो ये आपस में इस तरीके से जुड़ जाएगा। अगर इन केस किसी को स्टिचिंग में प्रॉब्लम आए तो आप ग्लू का यूज करके इसे पेस्ट भी कर सकते हैं। यहाँ पे स्टिच किया, इसको ऐसे टर्न किया और ये आपकी लंबी पट्टी आपस में जुड़ के तैयार होती रहेगी। ये देखिए गाइस, मैंने सेवन के सेवन जितने भी कलर्स थे सबको आपस में जोड़ लिया। ये हमारी इस तरीके की लंबी पट्टी बन गई। अब मैंने यहाँ पे लिया है बारीक वाला गोटा, गोटा पत्ती मैं यूज करूंगी और उसको मैं यहाँ पे इनके टॉप पे लगा दूंगी। ये देखिए गाइस, पूरे में हमने टॉप पे अपने गोटा पत्ती लेस को अप्लाई कर दिया है। यहाँ पे आप कोई भी बारीक लेस ले सकते हैं अगर आपके पास गोटा अवेलेबल नहीं हो तो, और या फिर आप रिबन भी ले सकते हैं। वैसे रिबन के अलावा इस तरीके की कोई शाइन करने वाली चीज़ ज़्यादा बेटर रहेगी क्योंकि आफ्टर ऑल पूरे कलरफुल फैब्रिक हमने यूज़ किए हैं। अब हम किलंगी बनाएंगे, जिसके लिए देखिए आपको इस तरीके से फ्रिल डालनी है जैसे मैंने दिखाया। और अब हम अपने मुकुट के बेस को रेड कलर की लेस से इस तरीके से डेकोरेट करेंगे। ये देखिए, एक तो मैं इस तरीके से लेस लगाऊंगी, बाकी जो ये वाला हिस्सा है यहाँ पे हम इस तरीके से घुमाते हुए लेस को अप्लाई कर लेंगे।
और अब मैं इसे ग्लूगन से अप्लाई कर लेती हूँ। यहाँ देखिए गाइज, ये हमारी किलंगी तैयार हो गई है। जैसे मैंने आपको फ्रिल डालना बताया था वैसे ही हमने फ्रिल डाल ली है। और अब इसको मुकुट के साथ जोड़ना कैसे है, यहाँ पे देखिए। सबसे पहले इस तरीके से देखिए किनारे पे लेते हुए मैं अच्छे से इसको ग्लू से स्टिक कर दूंगी। और ये देखिए गाइज, ये हमारा मुकुट का पूरा बेस और किलंगी सब कुछ रेडी हो गया है। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही है इसकी किलंगी, एकदम कलरफुल। और ये देखिए गाइज, ये हमारा फर्स्ट मुकुट बनके तैयार है। यहाँ पे मैंने सर्कुलर शेप के ग्रीन कलर के स्टोन्स भी लगाए हैं इस पे। ये देखिए थोड़ी थोड़ी दूरी पे गैप देते हुए हमने लगाया है। बहुत ही सुंदर लग रहा है ये मुकुट। आप भी अपने kanhaji के लिए इसको ज़रूर ट्राई करें। चलिए फिर अब मैं आपको दूसरा डिज़ाइन दिखाती हूँ जो मैंने kanhaji के लिए बनाया है। और ये है हमारा दूसरा डिज़ाइन। ये देखिए गाइस, इसके लिए बेस हमने सेम मेथड से बनाया, ब्लू कलर का साटन रिबन लगाया। ये देखिए मैंने मोती की लड़ लगाई है नीचे की तरफ। यहाँ पे देखिए सेंटर पे एक रेड बीड आ रहा है और उसके अलावा पूरे में व्हाइट कलर की बीड्स हमने लगाए हैं। ये इस टाइप का पर्ल भी लगाया है मैंने यहाँ पे। और ये देखिए जो फैब्रिक के मैंने पैटर्न बनाए हैं ना, ये मैंने पहले इस टाइप के पैटर्न में एक पोशाक भी आपको बनानी सिखाई है। उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। उस पोशाक में हमने ये पैटर्न बनाने सिखाए थे और उस पोशाक के साथ ही मिक्स मैच करके आप ये मुकुट kanhaji को पहना भी सकते हैं। So make sure to check that out. उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये बहुत ही सुंदर सा हमारा सतरंगी मुकुट बनके तैयार है। दो डिजाइन आज के वीडियो में मैंने आपको दिखाए। यहाँ पे देखिए हमने इसमें पर्ल्स, मोती की लड़, इन सबसे डेकोरेशन की है। ये पैटर्न भी यहाँ पे लगे हुए बहुत ही सुंदर लगे हैं। इन पैटर्न को बनाना बहुत ईजी है। मैंने एक स्क्वायर फैब्रिक को कट करके इनको बनाना सिखाया है पोशाक वाले वीडियो में, तो आप उसको ज़रूर देखें। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को भी सब्सक्राइब करें रोजाना इसी तरीके की अच्छे अच्छे वीडियोस को देखने के लिए। हर साइज के kanhaji के लिए आप आराम से इस टाइप का मुकुट बना सकते हैं। और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। और गाइस पहले भी मुकुट के रिलेटेड मैंने अलग से एक वीडियो दिया है जिसपे 300 के प्लस व्यूज़ हैं, सो आप उसको भी ज़रूर चेकआउट करें। तो मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, Hare Krishna, Radhe Radhe, thanks for watching guys.